हेलो एब्रिवन कैसे हो सब लोग उमीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे इस वीडियो में हम डिस्क्रशन करने वाले हैं सेक्षन एक कोश्चन नमबर 11 के सॉलिशन के बारे में अगर आपने इसे प्रिवर्स वीडियो अभी तक नहीं देखा साथी साथ आने वाले वीडि सैडो ठीक है देन अगल अफ अलिवेशन अफ देखो क्या दिया हुआ है यहां सिंपल फ़र्म में यह हमारे पास क्या है टावर टावर है और यह इसका क्या बनता है रड़ इसद और इसको हमने यहां से-अछे जॉइन कर लिया ठीक है तो जो हाइट अप दे टावर है वो equal है length of the shadow के ठीक है यानि कि अगर इसका height हम लोग supposed x करे तो shadow का भी height कितना होगा that is x तो हमें बताना है angle of elevation of sun यानि कि ये angle हमें बताना है actual में कि कितना होगा that is theta अब यहाँ पर यह हमारा क्या होता है theta का सामने वाला side perpendicular होता है और ये तो हमेशा hypotenuse आपको देखने को मिलेगा तो ये क्या हो जाएगा base तो perpendicular और base आपको दिया हुआ है perpendicular और base किस में relation आता है tan और cot में तो tan के basis पर बना लो cot के basis पर same आपको देखने को मिलेगा तो हम लोग tan के basis पर बनाते है tan theta tan theta equals to क्या होता है that is perpendicular by base क्या होता है तो इस basis पे tan theta tan theta equals to कितना गया 1 और 1 किसका value होता है that is tan that is tan 45 degree का कितना होता है tan 45 degree का तो इस basis पे theta equals to कितना गया 45 degree कितना गया theta equals to 45 degree इस basis पे answer कौन हो कि इसका that is option number B is the right answer of this question I hope कि ये part भी आपको एक्दम clear form में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका solution किया है complete playlist का link मिलेगा आपको description में साथी जाथ हमें telegram के join नहीं किया उसका link मिल जाएगा आपको description में